Hello students, I am your online class teacher on behalf of RV Star Academy and Munich Star Academy. For class second, subject, Communicative English. Open your books and come on page number, page number 9. तेखिये, यहापर page number 9 दिया हुआ है. Page number 9 पे आईए and we are going to learn second chapter, the garden fairy. इसका मतलब क्या होता है? Garden मतलब क्या होता है? बाग बगीचे की जो है, फैरी मतलब परी होता है. यानि बगीचे की जो है, परी होती है, उसके बारे में हम यहाँ पढ़ने जा रहे हैं. चलिए, वह हम अपकर लेते हैं, पहले. Match the columns. यहाँ पर देखिये, matching करना पहले. यहाँ पर देखिये, यहाँ पर पहले का दिया है, पंडित, यहाँ पर पीटी से मतलब शॉर्ट में दिख़ए हो, पंडित, पंडित नहरूज फैवरिट फ्लावर. यहाँ पर क्या बोला, पंडित नहरू को जानते हैं, अप लोग, हमारे देखिये, प्रतम प्राइम मिनिस्टर, यहाँ पर देखिये, यहाँ पर दिया हुआ, तो यहाँ पहले वाले को आप रोज, यहाँ इससे मिला लिजेगा, ठीक, पहले वाले का C वाले से match कर देखिये, अबर नेशनल फ्लावर, हमारे देश का जो है, फूल काउंस है, हमारे नेशनल फ्लावर, हमारे नेशनल फ्लावर काउंस है, लोटस, कमल, इसको यहाँ पर आप लोग, दूसरे वाले को ए वाले से match कर लिजेगा, ठीक है, चलिए, तीसरे देखते है, वी गेट चलिए, अब हम चेप्टर स्टार्ट करते हैं, चेप्टर का नाम क्या है, गार्डन फेरी, यानि भगीचे वाली परी, चलिए, टिंकी लवस फ्लावर, अभी इसका मतले के, टिंकी लवस फ्लावर, टिंकी काउन है, यह जो लड़की है, इसी के बारे हम बात करें, अब है प्यार करती है, शी लवस रेड एंड येलो फ्लावर, वो जो है, लाल और पीले फूलों को जो है, प्यार करती है, शी लवस ब्लू एंड पिंक फ्लावर, देखिए, वो जो है, नीले और गुलाबी फूलों को भी प्यार करती है, और पसंद करती है, शी लवस औरेंज और वाइट फ्लावर्स जो है वो जो है औरेंज और सफेद तरह के मतलब उस तरह के भी फ्लावर्स को जो है वो प्यार करती है बहुत पसंद करती है she loves all flowers देखे बाद में क्या बोल दिए she loves all flowers उस वो जो है सारे फूलों को प्यार करती है वो सारे फूल उसको बहुत पसंद है इसको यह टिंकी को चलिए every morning हर सुबा she goes to the garden and pluck many flowers every morning मतलब हर सुबा she goes to the garden वो गार्डन यहीं बगीचे में जाती है and pluck many flowers pluck मतलब होता है तोड़ना बहुत सारे फूल को जो है फूलों को जो है तोड़कर लाती है she has a beautiful flower flower vase देखे उसके पास जो है बहुत ही खुबसूरत जो है फूलों को रखने वाला एक वो होता है घर में वास बोलते है जिसको वो है flower vase है in her study room उसके जो है जहां पढ़ाई करती है वो वाले room में देखे यहां पर रखा हुआ है she keeps the flowers in it और वो सारे फूल को जो है इसी वास में वो रख देती है ठीक है but is it a nice thing to do लेकिन क्या यह अच्छी बात है जो कर रही है वो यह सवाल यहां पर पूछ रहा है कौन पूछ रहा है उसकी mother her mother has told her many times उसकी मम्मी जो है उसको बहुत बार बोल चुकी है that flowers look beautiful on the plants की यह सारे फूल जो है वो पेड़ पे जो लगे रहते हैं पौधों पे वो बहुत खुबसूरत लगते हैं घर पे लाने के वाद उतना ज्यादा अच्छे नहीं लगते हैं उसकी मम्मी उसको बार बार बोलती है यह बात ठीक है अब यह पेज पलटीए आईए दूसरे पेज पे देखिए यहां पे देखते हैं अभी and we should not pluck them unnecessarily क्या कह रही है उसकी मम्मी यह सारे प्लांट्स जो नहीं तोड़ना चाहिए सारे फूलों को पौधो पर से क्योंकि यह बिने जरूरत की कोई जरूरत क्या क्यों तोड़ने का इनको हमें यह सब नहीं तोड़ना चाहिए उसकी मम्मी बोल रहे है but Tinky never listen to her but Tinky है वो अपने मम्मी की कभी नहीं सुनती है बात ठीक है One morning एक सुभा She gets up quite early वो जो है एक morning जो है सुभा जल्दी थोड़ा उठ गई ठीक है She takes her basket and goes to the garden वो जो है अपनी एक टोकरी थी जिसमें फूल लेकर के आती थी वो लेकर के जो है गार्डन भगीचे में गई She wants to pluck some fresh flowers वो जो है कुछ ताजे फूलों को जो है तोड़ना चाहती थी Suddenly अचानक से She hears a strange sound वो जो है एक अजीब सा मतलब आवाज उसको सुनाई दी She looks back वो जो है तुरंत पीछे मुड़ी अपने A tiny fairy is standing near a rose plant यानि एक छोटी सी जो है परी खड़ी थी रोज यानि जो गुलाब का फूल था प्लांट उसके पास She is weeping और वो रो रही थी Tinky goes near her and ask Tinky जो है उसके पास करीब गई और पूछी Why are you weeping तुम क्यूं रो रही हो ठीक है चलिए हमारा यह पार्ट हमें यहाँ पर रोकना पड़ेगा अब यहाँ से जो है आगे से जो फैरी ने क्या जवाब दिया इसके आगे से हम अगले वीडियो के अगले पार्ट में हम पढ़ाई करेंगे ठीक क्योंकि यहाँ पर वीडियो बहुत बढ़ी होगी चलिए थैंक यू, have a good day